नमस्कार दोस्तों, वीडियो में आपका फिर से एक बार स्वागत है। तो finally PUBG mobile game India में वापस आ रही है। South Korean company PUBG corporation ने ये ऐलान कर दिया है। इसके अलावा सोशल मीडिया पर भी PUBG India ने पोस्ट भी डाला है कि coming soon, आप देख भी सकते हैं। इस बार pubg mobile को खासकर इंडिया के लिए लाया जा रहा है, जिसमें चाइना की कंपनी से कोई भी पार्टनरशिप नहीं होगा। PUBG corporation के मुताबिक इंडिया में pubg mobile India को लॉन्च किया जाएगा। कंपनी ने कहा है कि ये नया ऐप डेटा सिक्योरिटी को बेहतर तरीके से फॉलो करेगा। pubg mobile India में कंपनी इंडियन गेमर्स को ध्यान में रखते हुए इसी हिसाब से कंटेंट भी रखेगी। PUBG corporation ने कहा है कि इस गेम में कंटेंट को इम्प्रूव भी किया जाएगा। इंडियन गेमर्स के लिए ये गेम कस्टमाइज होगा। यंगर प्लेयर्स के लिए इस गेमिंग ऐप में टाइम लिमिट सेट करने का फीचर भी लाने वाली है। PUBG corporation South Korean company Krafton की सब्सिडरी कंपनी है। कंपनी ने ऐलान किया है कि इंडिया में $100 मिलियन का इन्वेस्टमेंट भी करेगी और यहाँ इंडिया में ऑफिस भी खोला जाएगा और लोकल बिजनेस के साथ मिलकर कंपनी यहाँ गेमिंग सर्विस भी चलाएगी। कंपनी का दावा है कि इन्वेस्टमेंट इंडिया में किसी भी कोरियन कंपनी द्वारा किए जाने वाला सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट होगा। चूंकि इंडिया में डेटा सुरक्षा को लेकर और चीन की टेंशन की वजह से इसे बैन किया गया था, इस वजह से कंपनी इस बार पब्लिशर के तौर पर चीनी कंपनी टेंसेंट के साथ मिलकर इंडिया में गेम को नहीं लाएगी। हालांकि दूसरे देशों में कंपनी टेंसेंट के साथ काम करती रहेगी। तो आपका हमारा सभी का इंतजार खत्म होने वाला है, क्योंकि कंपनी ने अब ऑफिशियली अनाउंस भी कर दिया है कि कुछ ही दिनों में इसे इंडिया में लॉन्च किया जाएगा, जिसके बाद आप अपने mobile फ़ोन में इसे डाउनलोड करके आप खेल सकते हैं। हालांकि कंपनी ने कोई डेट नहीं बताया है कि किस डेट में इसे लॉन्च किया जाएगा। तो जैसे कोई भी और अपडेट आती है तो मैं उसके ऊपर एक बार फिर से आपके लिए वीडियो लेकर आ जाऊंगा। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। चैनल पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। Thank you friends, thanks for watching.